Hello friends, this is Sushmita. Welcome back to our channel Education Edu SD. आज हम करेंगे इम्पॉर्टेंट english vocabulary और टॉपिक रहेगा synonyms. इलेवेंथ पार्ट आज हम करेंगे। टेन पार्ट्स हो चुके हैं और जिसने भी वो टेन पार्ट्स अभी तक नहीं देखे हैं मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। और मुझसे जुड़ने के लिए आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं। Sushmita Tyagi ऑफिशियल मेरा इंस्टाग्राम अकाउंट है। ये पीडीएफ आपको चाहिए तो ये कंप्लीट पीडीएफ आप मेरे Facebook page education edu SD से डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, आप वहाँ जाकर चेक कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। Let's get started. First word is prospective. First word is what? Prospective. इसकी pronunciation का भी ध्यान रखें, इट्स पर्सपेक्टिव, राइट? एडजेक्टिव, ये वर्ड क्या है? एक एडजेक्टिव है जो नाउन की प्रोनाउन की विशेषता बताता है और इसका मतलब क्या है? संभव, मतलब पॉसिबल। जैसे आप इस पिक्चर में देख सकते हैं कि ये एक लड़का है और ये कुछ क्रिएटिविटी कर रहा है, मतलब कि कुछ काम कर रहा है। जैसे आप भी होंगे अपने घर में तो कुछ मेहनत कर रहे हैं ना, स्टडी कर रहे हैं, मतलब कुछ क्रिएटिविटी कर रहे हैं, राइट? तो ऐसे ही ये लड़का भी मेहनत कर रहा है, काम कर रहा है, ठीक है। तो इससे क्या होगा कि इसके फ्यूचर में, जो अभी ये प्रेजेंट में कर रहा है, इसके फ्यूचर में सक्सेस मिलने की एक पर्सपेक्टिव, मतलब पॉसिबिलिटी है। भाई जब हम मेहनत कर रहे हैं अभी प्रेजेंट में, तभी तो हमें फ्यूचर में क्या मिलेगी? सक्सेस मिलेगी ना। तो हम कह सकते हैं कि इसके फ्यूचर के अच्छे होने की पॉसिबिलिटी है, मतलब लाइकली टू बी और टू हैपन, मतलब पॉसिबल कि इसका फ्यूचर, इसे सक्सेस जरूर मिलेगी, ठीक है, पॉसिबिलिटी है, मतलब संभव है इसे सक्सेस मिलना, उसी को कहते हैं प्रोस्पेक्टिव। इसके synonyms हैं फ्यूचर, कमिंग, फोर्थ कमिंग, मतलब फ्यूचर में आपको क्या मिलने वाला है उसकी possibility, eventual, likely, imminent, expected, destined, potential. Pronunciation का भी ध्यान रखें, ठीक है, अप्रोचिंग। तो ये प्रोस्पेक्टिव वर्ड के इतने सारे synonyms हैं। आपकी वोकैब को भी अच्छा करेंगे, साथ ही आपके एग्जाम में भी बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेंगे। चलिए चलते हैं सेकंड वर्ड को देखते हैं क्या है। It's lousy. It's what? Lousy. इस वर्ड की pronunciation भी ध्यान रखिए, बहुत से बच्चे इसे लूजी इस तरह से प्रोनाउंस करेंगे, बट इट्स लाउजी, राइट? ये वर्ड एक एडजेक्टिव है। क्या है? एडजेक्टिव, जो नाउन की प्रोनाउन की विशेषता बताता है कि कोई भी चीज कैसी है, मतलब लाउजी मतलब घटिया। आप इस पिक्चर में देख सकते हैं, ये एप्पल देख रहे हैं, कितनी घटिया क्वालिटी का, मतलब कितना घटिया एप्पल है ये, कितना सड़ा हुआ खराब एप्पल है ये, उसी को कहते हैं लाउजी, मतलब वेरी बैड।
लाउजी के synonyms क्या है? रॉटन मतलब बहुत खराब, आवफुल अगेन, टेरिबल बहुत भयानक, बैड। ये एप्पल देख रहे हैं ना कितना भयानक सा देख रहे हैं अंदर, ये कुछ इसमें कीड़े वीड़े पड़ गए हैं, ठीक है। पुअर, ठीक है, डर्टी, इंफीरियर, रैच्ड बहुत अच्छा वर्ड है, डेस्पिकेबल, शॉडी। डेस्पिकेबल का मतलब समझते हैं आप, मतलब वो नाली का एक कीड़ा होता है ना, तो उसको डेस्पिकेबल कहते हैं। मतलब इतना सड़ गया है कि कह नहीं सकते, मतलब बहुत घटिया, यहाँ पर हम कहेंगे कि बहुत ज्यादा घटिया, ठीक है, खराब भी नहीं, बहुत ज्यादा घटिया किस्म का, उसी को कहते हैं lousy. Third word is accentuated. It's what? Accentuated. ये वर्ड एक वर्ब है, क्रिया है, जो काम का होना बताती है और इसका मतलब क्या है? बल देना। मतलब जैसे आप इस पिक्चर में देखिए, यहाँ पर इस पिक्चर में देखिए कि ये पीछे एक दूर है तो आपको साफ-साफ दिखाई नहीं दे रहा, तो इसको मतलब फोर्स करके आपको साफ दिखाने की कोशिश की जा रही है ना, तो उसी को कहते हैं एक्सेंचुएटेड, मतलब टू एम्फेसाइज समथिंग, है ना, तो इसको बोलेंगे एम्फेसाइज्ड। इसका सिमिलर वर्ड क्या है? एम्फेसाइज। सिनोनिम क्या है? एम्फेसाइज्ड। एक्सेंटेड, स्ट्रेस्ड, मतलब जोर देना किसी चीज पे, जैसे इसको, इसको जोर देकर ऐसे, ये दूर है और ऐसे जोर देकर इसको क्या दिखा रहे हैं? पास में दिखा रहे हैं, आपको क्लियर दिखा रहे हैं, तो उसी को कहते हैं बल देना, मतलब फोर्स लगाना किसी चीज पर, उसे क्लियर दिखाने के लिए। अंडरलाइंड, हाईलाइटेड, हाईलाइट करना, हाइटेंड, अंडरस्कोर्ड, पॉइंटेड, पंक्चुएटेड, अर्नेस्ट। तो एक्सेंचुएटेड के कितने सारे synonyms हैं। आई होप आप सभी को समझ में आ रहे होंगे और लाइक ज़रूर कर दें वीडियो पसंद आ रहा हो तो, कमेंट करके बताएं कैसा लगा। Fourth word is predominantly. Fourth word is what? Predominantly. और प्रीडोमिनेंटली का मतलब क्या है? मुख्य रूप से। ये वर्ड एक एडजेक्टिव है, ये वर्ड एक एडजेक्टिव है, विशेषण है, अगेन जो नाउन की प्रोनाउन की विशेषता बताता है, और इसका मतलब है मुख्य रूप से, मतलब मोस्टली या मेनली। जैसे आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मुख्य रूप से synonyms और antonyms पढ़ाए जा रहे हैं, ठीक है, मतलब मेनली वो काम हो रहा है जो हमें करना है, ठीक है, तो उसे कहते हैं प्रीडोमिनेंटली, मतलब चीफली, प्रिंसिपली, मोस्टली। कितने अच्छे वर्ड्स हैं, कितने अच्छे synonyms हैं इस वर्ड के। Primarily, mainly, largely, generally, dominantly, usually, in the main. तो प्रीडोमिनेंटली वर्ड के कितने सारे synonyms हैं।
I know कि आप सभी को ये सारे के सारे एक साथ याद करने थोड़े मुश्किल होंगे, समझने मुश्किल होंगे, बट वीडियो को बार बार देखें, ठीक है। एक बार देखने से कुछ नहीं होता, तीन चार बार देखेंगे अपने आप समझ में आ जाएगा। Let's move on to the next word, that is paucity. अब पॉसिटी वर्ड क्या है? एक एडजेक्टिव है, विशेषण है, जो नाउन प्रोनाउन की विशेषता बताता है और इसका मतलब है कमी। मतलब जैसे इस पिक्चर में देखिए, यहाँ पर पानी की कमी हो गई है, इस बर्ड को पीने तक को पानी नहीं है, नल में से भी इनफैक्ट पानी आता है ना, वो पानी भी नहीं आ रहा नल में से। देखिए यहाँ पे पानी आना चाहिए था ऐसे, लेकिन पानी भी नहीं आ रहा, सूखा पड़ा हुआ है बिल्कुल। तो उसी को क्या कहते हैं? पॉसिटी, मतलब कमी हो जाना। जैसे आपका एक एरिया है जिस एरिया में आप रहते हो, ठीक है, और उस एरिया में पानी ही नहीं है पीने के लिए, मतलब लोग प्यासे मर रहे, दूर दूर तक मतलब जा रहे हैं, कहीं कुआं है वहां से पानी भर भर के ला रहे हैं, तो उसको कहते हैं पॉसिटी, मतलब less than enough of something, मतलब है ही नहीं कोई चीज़, बहुत कम है, मिल भी कहाँ रही है, इतनी दूर, वहां से भर भर के पानी लाना पड़ रहा है, तो उसी को कहते हैं कमी, इनसफिशिएंसी, कमी हो जाना। डर्थ, पॉवर्टी, गरीबी, लैक, कमी होना, deficiency, shortage, scarcity, scantiness, inadequacy, scarceness. तो इन सभी वर्ड का मतलब क्या है? कमी, कि किसी भी चीज की का अकाल पड़ जाना, होता है ना, सूखा पड़ गया है, जमीन बंजर हो गई है, खे-, मतलब जमीन ही नहीं बची है खेती करने के लिए, पानी ही नहीं बचा है उस एरिया में जिस एरिया में आप रहते हो, तो उसी को कहते हैं पॉसिटी। ये थे कुछ फाइव वर्ड्स। आई होप आप सभी को पसंद आए होंगे। पसंद आए हो तो लाइक ज़रूर करें, कमेंट करके बताएं वीडियो कैसा लगा और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। ऐसी ही वीडियो आप लोगों को और देखनी है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें। मेरी जितनी भी जो भी अपडेट्स हैं मेरे चैनल से जुड़ी वो आप सभी तक पहुंच जाएंगी, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching. तब तक के लिए अपना ख्याल रखें और मुस्कुराते रहें।